थैलिसीमिया और चाइल्ड वैलफेर संस्था द्वारा पिर्धित बच्चों के इलाज के लिए पिछले 25 सालों से लगातार कारे किया जा रहा है आपको बता दें कि प्रदेश में हर साल करीब 13,000 बच्चे थैलिसीमिया के कारण दम तोड़ देते हैं लहाजा इस जान लिवा बीमारी की अवैरनेस के लिए शहर की वरिष्च समाथ सेवी का एवं चैल्ड वैलफेर संस्था की अध्यक्ष डॉक्टर रजिनी भंडारी त्वारा डांस फौर और कॉल्स प्रोग्राम आयोजित किया जाएगा इस पूरे प्रोग्राम के बारे में MP News के समवादाता युवराद सिंग पुरावत ने उनसे खास चरचा की आई आपको दिखाते हैं डॉक्टर रजिनी भंडारी के साथ हुई MP News की खास चरचा MP News की खास पेशकष हिंदुस्तान की मिसाल में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं हूँ युवराद सिंग पुरावत आज हम आपको ऐसी शक्सियत से मिलवाने जा रही हैं जिसने की अपने 25 साल समाचकार को दिये हैं जी हाँ डॉक्टर रजिनी भंडारी ये एक ऐसी शक्सियत है जो की थेलिसीमिया बिमारी से पीड़ित बच्चों की मदद के लिए बेड़ा उठाती है और उन्होंने ये ठाना है कि इस बिमारी को जड़ से मिटाना है सीधे जोड़ेंगे उनसे और जानेंगे थैलिसीमिया बीमारी के बारे में और उसके क्या लक्षन होते है मैम थैलिसीमिया बीमारी क्या बीमारी है और इसके क्या लक्षन होते है ऐसा है युवराज कि ये एक जनेटिक प्रावलम है और बहुत ख़तरनाक इसको हम कह सकते हैं क्योंकि इसका बहुत जादा इलाज नहीं है जैसे कैंसर तो हंडिट परसंट ट्रीटेबल है अगर हम उसको यंग उसमें फर्स्ट स्टेज में डाइगनोज करें पर थैलिसीमिय के साथ ये है कि इस से पीड़िद अगर बच्छा है तो इसका सारी जिंदगी ट्रीटमेंट चलना है और सबसे ज़्यादा दुखत पहलू यह है कि ट्रीटमेंट पे हर पंद्या दिन में हर दस दिन में कम से कम एक महीने में उसको खुं चड़ाना है एक बोटल या दो बो साल हाला कि बहुत बड़े उमर के भी कई लोग हैं लेकिन वो बहुत रेयर केसिज में होते हैं ये जैनेटिक डिसॉडर भी है तो किस प्रकार से शादी से पहले युवा की उवतियों को एक तरीके से क्योर रखना चाहिए मैं आप इसी मुद्दे पर आना चाहूंगी पच् पैदा हो रहे हैं एक तरह से ये कहा जाता है कि कई पेरिंट्स जान बुझ के पैदा कर देते हैं या कई पेरिंट्स अन्जाने में पैदा कर देते हैं तो क्यों ना इसके लिए एक ऐसी मुहीम चलाई जाए कि ऐसे बच्चों को पैदा होने से रोका जाए बहुत सारे ये बार हमने थालिसीमिय केरियर डिटेक्शन केम्प किये, फ्री किये, बार बार जाकर लोगों को बोला कि प्लीस शादी से पहले बलड की जांच कराईए, लेकिन कोई भी नहीं सुनता, मुझे यहां कहने में जरा भी तकलीफ नहीं है, कि जो आज का युवा है, वो पिज़ा सल्मान खान की नई पिक्चर का टिकेट 500 रुपए में खरीद कर देखने में, तो अपने शान समझता है, लेकिन अपने शरीर के लिए वो बलड टेस्ट कराने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं है, तो उसी का नतीज़ा यह होता है कि नोइंगली और अनोइंगली इस तर कर रही हो कि जब मैंने लेक्चर रखे, पाउर पॉइंट प्रेजेशन रखा, फ्री कैम्प रखे तो उसमें पकड़ पकड़ के लाने के बाद भी लोग बलड टेस्ट नहीं कराते, मतलब यह हुआ कि उसकी तरफ हम लोगों का ध्यान आकरशित नहीं कर पाए, आजकल काउस नाम दिया है, इसमें हमने रजिस्ट्रेशन किये हैं, 18 onwards, 18 साल से उपर के लोग महिला, पुरोश, युवा, एज लिमिट कोई बार नहीं है, सब लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया है, बेसिक कॉंसेप्ट यह है, कि हम उनसे यह कहेंगे क आपके अगर बच्चों की आपको शादी करनी है, तो आप आज यह प्रंट कीजे कि हम अपने बच्चों का बलड टेस्क कराएंगे, फिर उनकी शादी करेंगे, अगर कोई केरियर है, तो उसे सिंपल प्रिकॉशन रखनी है, कि दूसरे केरियर से आप शादी मत करो, केरिय भी लोग आएंगे, सब एक बड़े से होर्डिंग पे साइन करेंगे, कि आज के बाद हम एक तो इस मैसेज को फेलाएंगे, दूसरा, अगर हमारे बच्चों की हमें शादी करनी है, अगर हमारे ग्रेंट सन की या ग्रेंड डॉर्टर की हमें शादी करनी है, तो सबसे पहल तो यह थी हमारी समास सेवी का डॉक्टर रश्नी भंडारी जिन्हों ने अपने जीवन के पच्चिस साथ करेंगे। थेलिसीमिया नमक बिमारी की रोब्थाम के लिए लगाए हैं। कैमरा परसन अरुन यादो के साथ युगराज सिंग परावत की रिपोर्ट, MP News, इंदौर.